Hello guys, welcome to TECHKY YASSER YouTube channel. And guys finally Realme ने अपनी पी सीरीज में दो नए स्मार्टफोन को इंडियन मार्केट में आज लॉन्च कर दिए। P1 Pro जो कि बड़ा भाई रहने वाला है, उसकी तो हमने ऑलरेडी चैनल पर वीडियो डाले प्रोज एंड कॉन्स के साथ में, नहीं देखो डेफिनेटली आई बटन में लिंक दिया, वहां पर से चेकआउट कर लेना। ये वीडियो में बात करेंगे छोटे भाई के बारे में जो कि P1 5G smartphone, क्या कुछ आपको एक्जैक्टली में प्रोज मिलते हैं, क्या कुछ कौन से, क्या प्राइस पॉइंट पे लॉन्च हुए, ऑफर क्या है, एंड आपको जो प्राइस पॉइंट पे आया लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, कंप्लीट डिटेल देने वाला हूँ। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं, बिना टाइम वेस्ट करे फटाफट से आपको Realme P1 5G smartphone के इंडियन रिटेल यूनिट के कंप्लीट स्पेक्स बता देता हूँ। Build design and first look की अगर हम बात करें तो यहाँ पर अगेन आपको बॉक्सी टाइप का डिजाइन देखने को मिल जाता है। बैक से अगर आप देखोगे टिपिकल Realme वाला डिजाइन दिया गया है। दो कलर वेरिएंट में लॉन्च करा गया है, एक आपको फिनिक्स रेड देखने को मिल जाता है एंड आपको एक ग्रीन कलर यहाँ पर दिया गया है। डिस्प्ले की अगर हम बात करें तो यहाँ पर अगेन आपको 6.67 इंच का एक सेंटर पंच होल के साथ में 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में फ्लैट एमोलेड डिस्प्ले मिलता है। रैम एंड रोम की अगर हम बात करें इंडियन मार्केट में टोटल ये दो वेरिएंट में लॉन्च करा गया है। 628 से बेस स्टार्ट होता है, देन आपको 8256 वाला वेरिएंट भी देखने को मिल जाता है। हाइब्रिड सिम स्लॉट यहाँ पर आपको देखने को मिलता है, साथ ही में यूएफएस 3.1 का storage type and LPDDR4X वाला रैम टाइप यहाँ पर दिया गया है। परफॉर्मेंस की अगर हम बात करें जो कि प्राइस पॉइंट पर इसका हाईलाइटिंग फीचर है, यहाँ पर आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी 7050 वाला 5G चिपसेट मिलता है जो कि 6 nm टेक्नोलॉजी बेस्ड है। AnTuTu score like around आपको 6 लाख के आसपास देखने को मिल जाता है। कैमरास की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको बैक में डुअल कैमरे का सेटअप मिलता है। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है, देन 2 मेगापिक्सल का एक डेप्थ सेंसर है, जबकि 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। एंड्रॉइड वर्जन एंड यूआई की अगर हम बात करें तो Android 14 out of the box मिल जाता है। Realme UI पे यहाँ पर ये रन करता है। सेंसर्स यहाँ पर आपको सारे देखने को मिल जाते हैं, including in display fingerprint scanner, face unlock का फीचर, 3.5 हेडफोन जैक का सपोर्ट भी मिलता है, डुअल स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट दिया गया है। बैटरी लाइफ की बात करें तो यहाँ पर आपको 5000 mAh की बैटरी मिलती है टाइप सी पोर्ट के साथ में। डिवाइस सपोर्ट करता है 45 वॉट की फास्ट चार्जिंग को and out of the box आपको 45 वॉट का फास्ट चार्जर भी देखने को मिल जाता है। सो गाइस ये ओवरऑल यहाँ पर आपको कंप्लीट स्पेक्स देखने को मिल जाता है Realme P1 5G smartphone के इंडियन रिटेल यूनिट में। सो गाइस अब बात कर लेते हैं यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज के बारे में, क्या कुछ प्राइस पॉइंट पर Realme ने इसे इंडियन मार्केट में लॉन्च करा है। जो six GB RAM one twenty eight GB से बेस्ट स्टार्ट होता है, उसकी जो रियल प्राइस पॉइंट है वो है 16,000 रुपीज। लेकिन आज देखोगे तो आज इसका पहला फ्लैश सेल यहाँ पर रखा गया है एंड पहले फ्लैश सेल में अगर आप परचेज करते हो तो इफेक्टिवली जो स्पेशल प्राइस पॉइंट है वो आपको देखने को मिलती है 14,999। तो क्या पंद्रह हजार रुपए की रेट में आपको आज की रेट में स्मार्टफोन लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, क्या प्रोज है क्या कौन से? तो पंद्रह हजार रुपए के हिसाब से अगर आप देखोगे तो ये स्मार्टफोन पे प्रोज आपको बहुत सारे देखने को मिलते हैं। सिर्फ एक कॉन मुझे ये स्मार्टफोन पे लगा है। प्रोज की अगर हम बात करें, डिजाइन अच्छा मिल जाता है, डिस्प्ले अच्छा मिलता है, performance one of the best है ये प्राइस पॉइंट पे। प्राइमरी सेंसर आपको अच्छा देखने को मिल जाता है, बड़ी बैटरी, फास्ट चार्जिंग, आप बोल सकते हो 3.5 हेडफोन जैक भी, स्टीरियो स्पीकर भी है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है। तो यहाँ पर कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करा गया है। एक कॉन की बात करें जो कि रियलमी देता तो एक परफेक्ट फोन ये बन सकता था कि भाई अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा ये स्मार्टफोन पर आपको देखने को नहीं मिलता है। जो दो मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिया उसकी जगह पे एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा लगा देते पंद्रह हजार रुपए में, मतलब आप कह सकते हो परफेक्ट स्मार्टफोन ये बन सकता था। बट स्टिल अगर आप अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरे से इतना ज्यादा लेना देना नहीं है, पंद्रह हजार रुपए में एक सॉलिड ऑलराउंडर स्मार्टफोन चाहिए, डेफिनेटली देख सकते हो रियलमी ने काफी सॉलिड स्मार्टफोन लॉन्च करा है। वैसे कैसा मुझे कमेंट सेक्शन में बताना Realme P1 5G smartphone पंद्रह हजार रुपए में कैसा लग रहा है, क्या आप ये स्मार्टफोन के साथ में जाओगे नहीं जाओगे, आपके क्या कुछ ऑनेस्ट ओपिनियन है ये स्मार्टफोन को लेके, मुझे बताना नीचे कमेंट्स में। सो होप क्यों सुनाई होगी एंड अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूं आपसे अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.